नितीश कुमार कल तक हमको गाली देते थे कि ओएसी बी टीम है अब नितीश कुमार को शरम नहीं आती उसी ज़ापर जाकर बैटने के लिए जहां पर हम पर इल्जाम लगाते थे अब हम तेजस्वी यादफ से पूछना चा रहे हैं कि बताओ कैसा लग रहा है आपको भी आप में हमारे चार एमेलेस को तोड़ा था अब आपको कुछ दरद हो रहा है सीने में तकलीफ हो रही है आपको अपने भेजे में नितीश कुमार को लगता है कि मैं जब तक जिन्द से माफी चानी जाईए और तीनों ने तीनों पार्टीज ने मिलकर बिहार की जन्दा को जो बातें की हैं और जो वादे किये थे और अपनी पुलिटिकल आइडियोलोजी की बात की थी उन सब तीनों ने मिलकर बिहार की जन्दा को एक बहुत बहुत धोका दिया है और यख कि O.A.C. B. टीम है अब नितिश कुमार को शरम नहीं आती उसी जहाँ पर जाकर बैटने के लिए जहाँ पर हम पर लिजाम लगाते थे और नितिश कुमार ने political opportunism कहना तो understatement होगा उन्होंने हर चीज़ का record तोड़ दिया है और कोई उनकी बात का ना इतिवार है ना भरोसा है मैं शरूर से कह रहा था कि नितिश कुमार फिर से बीजे पी में जाएंगे मगर लोग हमारी बात के एकीन नहीं कर रहे थे अब हम तेजस्वी यादव से पूछना चाह रहे हैं कि बताओ कैसा लग रहा है आपको अभी आपने हमारे चार एमिलेस को तोडा था अब आप को कुछ दरद हो रहा है सीने में तकलीफ हो रही है आपको अपने भेजे में अब आपको मालूम हो रहा है कि जो खेल आप हमसे खेले थे वही खेल आपसे हो गया और तेजस्वी यादव और उनकी पार्टी धोका दी है दो-दो मरतबा नितीश कुमार को और ने मुख्यमंत्री बनाया बताईए अब क्या हासिल हुआ आपने बीजेपी को आपने सत्ता दे दी नितीश कुमार तो सिर्फ अभी तो नाम के मुख्यमंत्री रहेंगे हुकुमत चलेगी बिहार में आरेसेस के नरंदर मोडी की हम तो यही चीज़ को रोकना चाह रहे थे M.I.M. पार्टी सी को रोक रही थी और जब हमारे सीमाचल की जनता ने M.I.M. के पांच विधाय को कामियाद किया तो हमने तो जब उनके स्पीकर के लेक्शन में ताइद की थी घडबंधन के मगर दितेजस्वी यादफ को और उनके परिवार को ऐसा लगता है कि बिहार की जनताक एक तरफ और उनके परिवार से को भी मुख्यमंत्री बन जाए नितीश कुमार को लगता है कि मैं जब तक जिन्दार हो मुख्यमंत्री रहूं और B.J.P. को लगता है कि हर चीज हमको मिल जाएं चाहे कुछ भी हो किस तरीखे से हो जाए देश के बधान मंत्री का भाशन मुझे याद आ रहा है जब नितीश कुमार ने वो अब्जेक्शनिवल बातें कहीं थी महिलाओं के बारे में देश के बधान मंत्री ने कहा थे क्या गंदगी पहला रहे है और देश के बधान मंत्री ने महिलाओं से वादा किया था कि मैं आपको इन लोगों से बचाऊंगा आप देश के बधान मंत्री खुद नितीश कुमार को बाजू बिठाकर चाय पिला रहे है तो इसका टोटल ये है कि बिहार की जनता का एक बहुत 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 नुपसान और धोका उनको दिया जा रहा है बिहार में डिवलप्मेंट रुक चुका है अफसर शाही बढ़ चुकी है और हम तो शुरू से सीमान चल के रड़ाई लड़ते आए लड़ते रहेंगे और इससे जनता को फिर से मालुम हो गया कि M.I.M. और O.I.C. जो बात कह रहा था कि सेकलरिजम, पुलिटिकल सेकलरिजम सिर्फ इस्तेमाल किया जाता है भारत के मुसल्मानों को धोका देने के लिए और अब की बार फिर से धोका दिया गया है बिहार के मुसल्मानों को सिर्फ सत्ता में आकर बैटने के लिए मैं उमीद करता हूँ कि ना सिर्फ बिहार बलके पूरे देश के जो अब संकेक समाज मुसल्मान और जो हमारे सेकुलर जहें रखने वाले हिंदू, OBC और दलिद भाई हैं वो देखेंगे इन चीजों को कैसे सेकुलरिजम के नाम पर चुनाव में तो ओट लिया जाता है और उसके बाद फिर आपके ओट को ले जाकर RSS और मोडी के जोली में रख दिया जाता है तो उम्मीद करते हैं कि वो इससे एक इसका नोट लेंगे और उन पार्टी इसका साथ देंगे जो आपकी पॉलिटिकल लीडर्शिप को डिवलप करना चाहती है